वैशाली नगर से नव निर्वाचित विधायक रिकेश सेन सत्ता संभालते ही सर्व समाज के लोग उन्हें अपना प्यार और दुलार दे रहे हैं। इसी कड़ी में वैशाली नगर विधानसभा के मुस्लिम समुदाय के लोगों ने गुरुवार को विधायक के घर पहुंचकर फूलों से उनका इस्तकबाल किया और उनके विधायक बनने पर खुशी जाहिर की और साथ ही मुबारकबाद दी।
वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी रिकेश सेन ने भारी मतों से अपनी जीत दर्ज की है। इस जीत में विधानसभा क्षेत्र के सभी धर्म जाति समुदाय के लोगों का आशीर्वाद रिकेश सेन को प्राप्त हुआ। जीतने के बाद हर जाति हर समुदाय अपने अपने तरीके से रिकेश सेन का स्वागत करने उनके घर पहुंच रहे हैं। इसी कड़ी में वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र के मुस्लिम समुदाय ने भी अपने नवनिर्वाचित विधायक का फूलों से इस्तकबाल किया और उनसे एक सौजन्य मुलाकात करते हुए उन्हें विधायक बनने पर ढेरों बधाइयां प्रेषित की और समाज की तरफ से शुभकामनाएं देते हुए उनके उज्जवल भविष्य और एक बेहतर कार्यकाल होने की कामना भी की। नवनिर्वाचित विधायक रिकेश सेन ने मुस्लिम समुदाय का हृदय से आभार जताया और चुनाव में विजयी होने में उनके द्वारा मिले सहयोग को अविस्मरणीय भी बताया। साथ ही सौजन्य मुलाकात की जानकारी मुस्लिम समाज ने भी ग्रैंड ACN news को दी है।
ये मेरा परिवार है। मैं किसी के साथ पढ़ा हूँ, किसी के साथ खेला हूँ, किसी के घर से मेरा पारिवारिक संबंध है। तो ये व्यक्तिगत रिलेशन और ये जो परिवार का जो हिस्सा है, जब मैं चुनाव जीता, हमें चुनाव जीतने में इनका बड़ा योगदान था और जब मैं चुनाव जीता तो कहीं ना कहीं ये खुशियाँ इनमें भी, भी आई और आज मुझे बधाई देने के लिए आए हैं और इस बात की उम्मीद मुझसे कर रहे हैं कि मैं सकारात्मक दिशा में पहल करूँगा और शहर के विकास के लिए काम करूँगा। तो मैंने इनको आश्वस्त भी किया है कि हमारा जो bhilai है, हमारा जो वैशाली नगर विधानसभा है, उसमें निश्चित उस रूप से सभी समाजों के, सभी धर्म के लोगों का विकास होगा और कहीं ना कहीं एक नई दिशा की ओर वैशाली नगर बढ़ेगा।
हम लोग फरीदनगर की तरफ से, समाज की तरफ से आए उनको बधाई देने के लिए। उन्होंने आश्वासन दिया है कि मैं आप लोग के पक्ष में अच्छा से अच्छा करने की कोशिश करूंगा। उन्होंने कहा कि हम लोग का सहयोग उनके साथ है और हम लोगों ने भी उनको आश्वासन दिया है कि हम लोग का सहयोग हमेशा रहेगा। और उन्होंने कहा है कि कोई भी कार्यक्रम हो मुझे आमंत्रित करें, मैं आप लोग के साथ हूँ, हमेशा रहूँगा और आगे भी रहूँगा। बहुत उत्तम विधायक होंगे, उम्दा क्वालिटी के विधायक होंगे, ये एक्टिव एक्टिव विधायक हैं और आगे ऐसा उम्मीद है कि कुछ कर गुजरेंगे। chattisgarh में नहीं, पूरे भारतवर्ष में भी वैशाली नगर विधानसभा का नाम रोशन करके ही दिखाएंगे।
वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र के नवनिर्वाचित विधायक रिकेश सेन अपने क्षेत्र की जनता से मिले प्यार और दुलार से अभिभूत हैं और वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र को सिर्फ chattisgarh में नहीं बल्कि पूरे भारत में नंबर एक विधानसभा बनाने की बातें कर रहे हैं। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.